हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सभी लोग। इस वीडियो में SSC CGL tier 2 की एक descriptive की कॉपी मैं आप लोगों को दिखाने वाला हूँ। इनके टोटल 100 में से 44 मार्क्स आए हैं। अगर मैं बात करूँ इनका जो स्कोर था, इन्होंने मुझे ईमेल पे अपनी कॉपी भेजी थी और उनसे इन्होंने कहा था कि कुछ आइडिया बताओ कि इतने मार्क्स कम क्यों रहे, क्या गलतियाँ हो गई, राइट। तो इनका जो 2018 में tier 3 टीयर 2 तक स्कोर था, टीयर 2 तक 530 थे, टीयर 3 में आए 44, जिसकी वजह से उनका 574 मार्क्स बने हैं अभी। तो कहीं ना कहीं यहाँ पे अब ये बॉर्डर लाइन पे पहुंच गए इंस्पेक्टर पोस्ट के लिए। अब डाउट है कि इंस्पेक्टर मिलेगा या फिर सीधा टैक्स असिस्टेंट पे या फिर ऑडिटर की पोस्ट पे चले जाएंगे, राइट। तो टीयर 3 के मार्क्स इंपॉर्टेंट होते हैं और आप लोगों का 3 दिन के बाद टीयर 3 है, तो वीडियो को ध्यान से देखना और समझना कि इन्होंने क्या गलतियाँ करी हैं जो आपको नहीं करनी, ठीक है। ओवरऑल स्कोर इनका 44 रहा, जिसमें एसए में 22 और लेटर में भी 22। मैंने आपको पहले भी बहुत बार बताया कि जो एसए का इंप्रेशन होता है वही आपका लेटर में भी रिफ्लेक्ट करता है। जितनी भी कॉपीज देखोगे, जितनी भी मैंने आरटीआई के थ्रू आपको कॉपीज दिखाई है, आप देखोगे लेटर और एसए में लगभग बराबर से मार्क्स मिलेंगे, एक दो नंबर का ही फर्क होता है। ऐसा आपको कम ही देखने को मिलेगा कि एसए में 40 नंबर आ गए, लेटर में 28 नंबर रह गए, ऐसा नहीं होता, ठीक है। दोनों में सेम मार्क्स मिलेंगे। ऐसा भी नहीं देखने को मिलता कि एसए में 20 नंबर और लेटर में 35 नंबर आ गए, जबकि लेटर में तो बहुत लिमिटेड चीज़ें लिखनी होती है हमें। लेटर तो जिसकी राइटिंग स्किल बहुत अच्छी नहीं है वो भी अच्छा लेटर लिख देता है, लेकिन होता क्या है जो एसए के मार्क्स हैं वही लेटर में भी रिफ्लेक्ट होते हैं। यही चीज़ हमने काफ़ी बार नोट करी है। तो इन्होंने कुछ सिली मिस्टेक्स करी, कुछ ग्रामेटिकल एरर्स हैं जो हम देखेंगे, जो आपको अवॉइड करने हैं। बाकी टॉपिक से रेलिवेंट कितना लिखा है वो भी चीज़ हम ऑब्जर्व करने की कोशिश करेंगे। अच्छा, जो टीयर 3 की कॉपी होती है आपको पता है बॉक्सेस मिलते हैं, तो वो सैंपल कॉपी मैंने Telegram चैनल पे प्रोवाइड कर रखी है विद वेरी लाइट वाटरमार्क। आप आराम से उसमें लिख पाओगे, कोई भी प्रॉब्लम आपको नहीं आएगी। तो उसका प्रिंट निकाल के लिख लिख कर प्रैक्टिस करें। ऑल्दो आपको नॉलेज कितनी भी, अगर आप अपनी नॉलेज को अच्छे से प्रेजेंट नहीं कर पा रहे तो आप अच्छा स्कोर नहीं कर पाओगे। तो लिख लिख कर प्रैक्टिस करनी है। एग्जाम से पहले कम से कम, अब ज़्यादा टाइम नहीं, कम से कम 5 एस्से और 5 लेटर की प्रैक्टिस लिख के जरूर करो, उससे आप एग्जाम में अच्छा कर पाओगे, आप लिख पाओगे जो चीज़ें आपके दिमाग में आएंगी। वरना होगा क्या, अभी आपने पढ़ सब कुछ लिया, जब लिखने की बारी आएगी दिमाग में समझ ही नहीं आएगा कि लिखना कैसे है, ठीक है। स्टार्ट कहाँ से करूँ, बीच में क्या डालूँ, एंड में क्या डालना है, ठीक है। ये सारी चीज़ें दिक्कत करेंगे आपको। तो लिख लिख के प्रैक्टिस कर लेना और लिख लिख के प्रैक्टिस भी किस पे करना, सैंपल कॉपी पे, जिससे कि आपको दिक्कत ना आए, क्योंकि आपकी राइटिंग भी मैटर करेगी वहाँ पे, कटिंग कम से कम होगी तो भी उस चीज़ का भी फर्क पड़ता है, हर चीज़ इंपैक्ट करती है फाइनली, ठीक है। तो Telegram चैनल पे पीडीएफ फाइल है, उसका प्रिंट निकाल के उस पर लिख लिख के प्रैक्टिस करें, ठीक है। और अगर मैं बात करूँ यहाँ पे टीयर 3 का डिस्कशन ग्रुप भी है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका भी लिंक है, उसे ज्वाइन कर लो। वहाँ पे काफ़ी लोग लिख लिख के प्रैक्टिस कर रहे हैं, तो आप उनकी मदद भी कर सकते हो और उनसे मदद भी ले सकते हो, ठीक है। कुछ टॉपिक्स पे कंटेंट्स भी मिल जाएंगे आपको, तो काफ़ी हेल्प मिलेगी उस चीज़ की भी, ठीक है। तो डेमो फाइल कुछ इस तरह की रहेगी जैसे आपको एग्जाम में मिलती है, बिल्कुल वैसे ही सेम डेमो फाइल है, ठीक है। इस पर लिख लिख के एक बॉक्स में एक वर्ड लिख के प्रैक्टिस करनी है, और जो वर्ड लिखोगे वो सेंटर में लिखने की कोशिश करना। अगर एसए की बात करें, कोशिश करना एसए जो आपका है लास्ट पेज पे, एसए की जो सेवन साइड होगी उसमें मिडल में ख़त्म करने की कोशिश करना, ठीक है। एस्से का जो ये सिक्स शीट है इसमें आपको कोशिश करना है एस्से या तो यहाँ पे या यहाँ तक ख़त्म कर दो, ठीक है, पूरा एंड तक मत लेके जाना, ठीक है। तभी आप अगर यहाँ तक ख़त्म कर रहे हो अप्रॉक्सीमेटली तो आपका 260 वर्ड्स के आसपास रहेगा, 260 270 वर्ड्स पे, तो एक सही टाइम, सही वर्ड लिमिट पे आपका एस्से खत्म हो जाएगा। तो यहाँ तक खत्म करने की कोशिश करना। और लेटर की बात करेंगे तो लेटर तो आपका फाइनली लास्ट तक चला जाएगा, तो लेटर में कोशिश करो कि आप अगर यहाँ तक भी ख़त्म कर दो तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। तो इस तरह से प्रैक्टिस करो। बाकी फॉर्मल इनफॉर्मल लेटर का फर्क होता है, अगर फॉर्मल लेटर आ गया तो वो लास्ट तक ही चला जाएगा वर्ड लिमिट खत्म होते होते, इनफॉर्मल लेटर है तो आप यहाँ तक लिख सकते हो, ठीक है। बाकी एम यहीं तक करना कि यहाँ तक खत्म हो जाए, क्योंकि बाद में अगर वर्ड लिमिट कम बच गई आपकी तो इससे बाहर जाएगा तो एक अच्छा इंप्रेशन नहीं पड़ेगा, तो मार्क्स आपके और कट हो जाएंगे, ठीक। लेटर में वर्ड्स का बहुत ज़्यादा ध्यान देना होता है, तो देख लो इनकी कॉपी में दिखा रहा हूँ, इनके टोटल 22 यहाँ पे थे मार्क्स, 22 हिस्से में और 22 लेटर में। एक बार देख लेते हैं क्या क्या चीज़ें इन्होंने लिखी और टॉपिक क्या था। टॉपिक था importance of education in present time, ठीक है, ठीक है, वर्तमान समय में शिक्षा का महत्व, इसके बारे में हमें लिखना था। ये स्टार्ट करते हैं, we are living in twenty first century where every individual trying to achieve which not have been achieved before, ठीक है। इनका कहने का मतलब ये है कि हम 21वीं सेंचुरी में रह रहे हैं जहाँ पे हर कोई ऐसा कुछ अचीव करने की कोशिश करता है जो पहले अचीव नहीं किया। लेकिन अगर आप ध्यान से देखोगे यहाँ पे फर्स्ट लाइन में ही एरर है, ठीक है, which have not been achieved before आना चाहिए, तो पहली लाइन में ही ग्रामेटिकल मिस्टेक हो गई जिसका एक इंप्रेशन अच्छा नहीं पड़ा होगा चेक करने वाले पे, ठीक है। तो यहाँ पे which have not been achieved before, तो ये आना चाहिए। अब यहाँ पे इन्होंने ये सेंटेंस खत्म कर दिया कि जो पहले अचीव नहीं किया, फुल स्टॉप लगाया, उसके बाद कैपिटल ए से स्टार्ट करा, and education is the most important tool to do that, ठीक है। क्या कभी भी कोई भी सेंटेंस हमारा एंड से स्टार्ट होता है? नहीं होता। तो यहाँ पे इन छोटी छोटी गलतियों को हमें सुधारना है, ऐसी गलतियां नहीं करनी, ठीक है। ये सेंटेंस खत्म हो गया, आप यहाँ पे एंड ना लिख के डायरेक्टली लिख सकते थे education is the most important tool to do that, ठीक। वरना फुल स्टॉप नहीं लगाते तो भी आप अगर एंड से स्टार्ट करते तो भी इतना भी इनकरेक्ट सेंटेंस नहीं बनता, लेकिन फुल स्टॉप लगाने के बाद कैपिटल ए कर दिया, यहाँ पे गलती कर दी, तो फर्स्ट लाइन का इंप्रेशन ही जो चेक करने वाला है उस पर अच्छा नहीं पड़ेगा, ठीक है। बाकी स्टार्टिंग एक क्वेट से, कोट से कर देते तो भी अच्छा रहता, लेकिन फिर भी नहीं भी कर रहे उससे तो ग्रामेटिकल एरर्स कम से कम फर्स्ट लाइन में थोड़ा अवॉइड करना है। आगे बढ़ते हैं, since ancient times education is most important aspect of a human. अब यहाँ पे मोस्ट है superlative degree, again grammatical error है, इज द मोस्ट आएगा, ठीक। तो यहाँ पे ग्रामेटिकल एरर्स धीरे धीरे काफ़ी हैं इस शीट में, तो उसका इंपैक्ट तो जरूर पड़ेगा। तो आगे बढ़ते हैं, सिंस एंशिएंट टाइम्स, ठीक है, प्राचीन काल से ही education is the most important, एक ह्यूमन का एक बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट रहा है।
In present time as there are so many social inequality, inequalities आएगा, वेरी सो सो मैनी यूज कर रहे हैं, बहुत सारी वेरियस भी यूज कर सकते थे, various social inequalities prevalent in our society, a well educated person can make a huge difference. ठीक है, बहुत सारी इनक्वालिटीज हमारी सोसाइटी में, तो एक एजुकेटेड पर्सन एक बड़ा इंपैक्ट डाल सकता है। जो नोबेल प्राइज विनर हैं अभिजीत बनर्जी, जिन्हें रिसेंटली इकोनॉमिक्स में नोबेल प्राइज मिला था, used his education in economy to eradicate the poverty. Used his education in economy नहीं इकोनॉमिक्स, ठीक है, इकोनॉमिक्स में ही तो पढ़ी जाएगी, इकोनॉमी कैसे पढ़ोगे। Used in used his education in economics to eradicate the poverty. Gandhi ji being a very coward person in his childhood, with of power of his knowledge, with the power of his knowledge and will change our country history. Gandhi ji जो कि बचपन में एक बहुत कायर इंसान थे, अपनी नॉलेज और विल के वजह से उन्होंने हमारी कंट्री की हिस्ट्री बदल दी। ठीक, तो यहाँ पे देखो ऐसा नहीं है कि सेंटेंसेस गलत लिख रहे हैं या फिर चीज़ें सही नहीं लिख रहे। नोबल मतलब अभिजीत बनर्जी का भी नाम यूज कर रहे हैं, ये गांधी जी के से भी रिलेट करने की कोशिश कर रहे हैं कि नॉलेज से उन्होंने क्या इंपैक्ट डाला, लेकिन यहाँ पे सेंटेंस फॉर्मेशन में गलती हो गई। ठीक है, यहाँ पे ऑफ लगा दिया तो सेंटेंस सही नहीं बन रहा, उसका मीनिंग सही नहीं जा रहा, यहाँ पे इकोनॉमी लिख दिया इकोनॉमिक्स की जगह। तो ये छोटी छोटी गलतियाँ जिसकी वजह से इवेल्युएटर पे अच्छा इंपैक्ट नहीं पड़ेगा। तो इन चीज़ों को अगर हम सिंपल भी लिख रहे हैं लेकिन हमें ग्रामेटिकली थोड़ा करेक्ट होकर चलना पड़ेगा। तो इन्होंने एजुकेशन की इंपॉर्टेंस बताई सबसे पहले कि एजुकेशन की ज़रूरत क्या है, हम कुछ बड़ा करना चाहते हैं तो एजुकेशन हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। अगर एंशिएंट टाइम से ही बात करें तो एजुकेशन एक इंपॉर्टेंट फैक्टर रहा है हमारे ग्रोथ में। साथ ही साथ जो Nobel prize winner Abhijit Banerjee, उनका एजुकेशन की वजह से उन्होंने पॉवर्टी को एरेडिकेट करने में काफ़ी हेल्प करी है। गांधी जी हैं जिन्होंने एजुकेशन की मदद से अपनी कंट्रीज का हिस्ट्री ही बदल के रख दी। तो इन्होंने इंपॉर्टेंस ऑफ एजुकेशन सही तरीके से बताई फर्स्ट पैराग्राफ में। अब यहाँ पे अगर हम आगे बढ़ें, education doesn't mean going to school getting good marks, education of a person starts from its family itself, right. अब आप देखोगे यहाँ पे ये सेंटेंस सही तरह से फॉर्म नहीं किया गया। ठीक है, एजु-, गेटिंग एजुकेटेड यूज कर सकते थे एजुकेशन की जगह। गेटिंग एजुकेशन मतलब अगर हम एजुकेशन गेन करते हैं तो इसका मतलब सिर्फ ये नहीं है कि हम स्कूल जाएं, अच्छे मार्क्स ले जाएं, यही एजुकेशन हो गया, नहीं। ठीक है, अगर जो एजुकेशन एक पर्सन की वो उसके घर से ही स्टार्ट हो जाती है। ठीक, तो यहाँ पे अगर हम बात करेंगे तो ये सेंटेंस फॉर्मेशन थोड़ा बेटर तरीके से किया जा सकता था। इन्होंने बड़ी एब्रप्टली सेंटेंस को बनाया, education doesn't mean going to school getting good marks, education of a person starts from its family itself, अपने घर से ही स्टार्ट हो जाती है। तो डजेंट ओनली मीन से स्टार्ट कर सकते हैं, खाली एजुकेशन स्कूल में जाना ही नहीं है, खाली अच्छे मार्क्स लाना ही नहीं है, बल्कि एजुकेशन में और भी एस्पेक्ट्स को कवर किया जा सकता था कि मेंटल पीस चाहिए, कोई ऐसी चीज़ जो हमें सही गलत का डिफरेंस बताए, मेंटल पीस हमें मिले एजुकेशन लेने के बाद, ठीक है, और भी चीज़ें ऐड की जा सकती है। और साथ ही साथ ये वाला फॉर्मेशन भी थोड़ा बेटर किया जा सकता था कि जो एक पर्सन की एजुकेशन है उसके घर से स्टार्ट हो जाती है, पहले ये वाली लाइन यूज कर सकते थे और उसके बाद खाली ये जाना नहीं है बट ऑल्सो यूज कर सकते थे। मतलब सेंटेंस को कनेक्टिविटी सही नहीं है यहाँ पे, सेंटेंस को सही तरह से कनेक्ट किया जा सकता था। आगे कहते हैं, आगे बढ़ते हैं। अब education of a person starts from its family itself, उसके बाद ना फुल स्टॉप है ना ही कैपिटल लेटर है। It changes the way we think, it gives us power to understand what is right and what is wrong. ठीक, तो यहाँ पे फुल स्टॉप यूज करना चाहिए था इन्हें और यहाँ पे कैपिटल आई लिखना चाहिए था। ठीक है, it changes the way we think and it gives, या तो यहाँ पे भी फुल स्टॉप लगा के कैपिटल आई यूज करते या फिर लिखते and it gives us power to understand what is right and what is wrong. सही और गलत में हमें फर्क पता करने में ये मदद करता है। It gives us broader perspective of life, in short we can say it makes us complete human. ठीक है, it gives us broader perspective of life, फिर यहाँ पे फुल स्टॉप आता है, इस कहता है in short we can say it makes us complete human, right. तो यहाँ पे कहीं ना कहीं यहाँ पे फुल स्टॉप सही नहीं लग रहा, कैपिटलाइजेशन सही नहीं है, तो सेंटेंस जो है ना कनेक्टिविटी सेंटेंसेस की बिल्कुल सही नहीं दे रखी, इस वजह से भी एक इवेल्युएटर पे इंपैक्ट पड़ा होगा। अब यहाँ पे इन्होंने अब तक ये इंपॉर्टेंस पे ही चलते रहे, एजुकेशन की कमी के बारे में ज़्यादा कुछ यहाँ पे नहीं लिखा। चलो आगे बढ़ते हैं। We have been provided right to education under Article 21 as our fundamental right. Various government started schemes like, देखो अब यहाँ पे इन्होंने गवर्नमेंट की जगह GOV लिखा है, डोंट यूज दिस, कंप्लीट आपको गवर्नमेंट लिखना है यहाँ पे, एग्जाम में ऐसा शॉर्ट फॉर्म नहीं लिखनी। वेरियस गवर्नमेंट, और यहाँ पे जियो गवर्नमेंट नहीं आएगा, अगर बहुत सारे गवर्नमेंट्स अलग अलग गवर्नमेंट्स ने स्टार्ट करी है स्कीम्स तो various governments started schemes like Sarva Shiksha Abhiyan या और जो एजुकेशन की फील्ड में स्कीम्स है उनका नाम लिखना होता। इन्होंने सिर्फ एक स्कीम का नाम लिखा तो एक दो स्कीम और लिख देते तो मेरे ख्याल से बेटर रहता। मिड डे मील स्कीम भी यूज की जा सकती थी, और भी स्कीम्स है जो एजुकेशन में काम करती हैं। तो right, various government various governments started schemes like Sarva Shiksha Abhiyan, mid day meal scheme, Beti Bachao Beti Padhao schemes, ठीक है, ये सारी स्कीम्स का नाम ऐड किया जा सकता था। वरना गवर्नमेंट स्टार्टेड वेरियस स्कीम्स कर सकते थे कि गवर्नमेंट ने बहुत सारी स्कीम्स स्टार्ट कर रखी हैं, वेरियस गवर्नमेंट्स की जगह गवर्नमेंट स्टार्टेड वेरियस स्कीम्स भी चल जाता, तो सारी स्कीम्स का नाम आ जाता। ठीक, so that education can get to each and every individual. By this time this source of education also has changed. Now we live in a digital world, now people are getting education through digital means. ठीक है, विद टाइम एजुकेशन का फॉर्म भी चेंज हो रहा है, we are getting education from digital means. ठीक है, at the same time we are surrounded by misinformation, fake news, propaganda. To tackle this problem we need to take another step in the education structure. ठीक है, ये वाली लाइन थोड़ा सही नहीं है।
तो इन्होंने कहा कि अब एजुकेशन का मीन्स भी चेंज हो रहा है, डिजिटल मीन्स के थ्रू हम पढ़ भी रहे हैं, साथ ही साथ अब डिजिटल मीन्स है तो यहाँ पे फेक इन्फॉर्मेशन भी आती है, मिस इन्फॉर्मेशन भी आती है, और ये भी एक बहुत बड़ा चुनौती बन चुका है हमारे लिए कि गलत इन्फॉर्मेशन ना हमारे पास पहुँच जाए। तो उसके लिए हमें क्या करना चाहिए, वी नीड टू टेक, हमें एक नया स्टेप लेना चाहिए एजुकेशन स्ट्रक्चर के अंदर, ठीक है। We need to bring a change in the education system, या ऐसा कुछ भी यूज कर सकते थे इसके लिए, तो वो थोड़ा बेटर रहता। बाकी आगे बढ़ते हैं, we need to include various curriculum, ठीक है। Again various curriculum is wrong, various के साथ करिकुला आएगा, या फिर we need to change the curriculum of school, या ऐसा कुछ यूज कर सकते थे। Various curriculum is incorrect, we need to include various curricula in schools, या फिर we need to change the curriculum of school so that people will be ready by the time he or she faces these problems, ठीक है। तो वो उनका कहने का मतलब यही है कि जो स्कूल का करिकुलम है उसमें थोड़ा सा बदलाव लाया जाए, जिससे कि जब भी वो बड़े होंगे, जो भी वो प्रॉब्लम फेस करेंगे मिस इन्फॉर्मेशन की वजह से, वो उसके लिए रेडी रहें कि हाँ गलत इन्फॉर्मेशन भी आती है और वो ये सारी प्रॉब्लम फेस ना करें, ठीक। आगे बढ़ते हैं, लास्ट में ये एंड करते हैं, education is the most powerful weapon which you can use to change the world, ठीक है। नेल्सन मंडेला का कोट है ये कि एजुकेशन एक मोस्ट पावरफुल वेपन है जो आप यूज कर सकते हो वर्ल्ड को चेंज करने के लिए, ठीक है। ये कोट आप स्टार्टिंग में भी यूज कर सकते थे, एंड में करती है, बहुत अच्छी चीज़ है। लेकिन अगर हम बात करें क्या यहाँ पे हमने इन चीज़ों के बारे में बातें करी कि एजुकेशन की वजह से प्रॉब्लम क्या हो रही है पूरे एस्से के अंदर, ठीक है, हम क्या क्या प्रॉब्लम्स फेस कर रहे हैं एजुकेशन की वजह से, over population, population explosion, over क्या कहते हैं, क्या ये लैक ऑफ एजुकेशन की वजह से है, इलिटरेसी की वजह से है, यहाँ पे ये चीज़ नहीं डिस्कस की गई। इंक्रीजिंग क्राइम रेट्स, ठीक है, उन चीज़ों के बारे में बात नहीं की गई जो प्रॉब्लम्स हो रही हैं एजुकेशन की वजह से। मिस इन्फॉर्मेशन इन्होंने कहा एक प्रॉब्लम है कि हमें एजुकेटेड नहीं है तो हम सही और गलत इन्फॉर्मेशन में फर्क नहीं कर पा रहे, लेकिन जो मेजर प्रॉब्लम्स एजुकेशन की वजह से आ रही हैं, जिसकी वजह से इंपॉर्टेंस ऑफ एजुकेशन बढ़ती है, उन चीज़ों पर यहाँ पे बहुत कम बात की गई। एक वो फैक्टर है कि मार्क्स थोड़े कम रिड्यूस भी होंगे, चीज़ें बिगड़ रही हैं हमारी, ओवर पॉपुलेशन हो गया, क्राइम रेट धीरे धीरे बढ़ रहे हैं, ठीक है, और अनहाइजीनिक प्रैक्टिसेस जो फॉलो की जा रही हैं वो सारी एजुकेशन में पार्ट हो सकती थी। इंडिया का लिटरेसी रेट के बारे में इन्होंने जिक्र नहीं किया कि इंडिया में लिटरेसी रेट कितना है, तो लिटरेसी रेट बता देते 74% के आसपास है इंडिया में, तो भी एक अच्छा पॉइंट ऐड हो जाता, थोड़ी स्टैट्स ऐड हो जाती। साथ ही साथ इन्होंने कहा कि एजुकेशन में अगर हम बात करें हमारा फंडामेंटल राइट है, लेकिन स्टेट का भी तो डायरेक्टिव होता है एजुकेशन प्रोवाइड करना, और सिटीजन्स की फैमिली मेंबर्स की ड्यूटी होती है बच्चों को एजुकेशन प्रोवाइड करना, वो वाला एक पॉइंट ऐड किया जा सकता था, ठीक। तो ये कुछ चीज़ें हैं जो कमी रह गई इससे के अंदर। बाकी ऐसा नहीं है कि इन्होंने बहुत अच्छा नहीं लिखा या बहुत गंदा लिखा है, एवरेज से बहुत डाउन लिखा है, नहीं, इन्होंने ठीक लिखा है, बट जो इनके मार्क्स एवरेज से कम चले गए वो इस वजह से चले गए कि इन्होंने ग्रामेटिकल मिस्टेक्स कर दी। अगर यहाँ पे ग्रामेटिकल मिस्टेक्स नहीं होती, सेंटेंस फॉर्मेशन ठीक होता, तो फिर भी ये एवरेज मार्क्स तक पहुंच जाते। तो ये कुछ चीज़ें थी जो इसमें थोड़ी बेटर की जा सकती थी, just giving you an idea कि क्या क्या गलतियाँ रही एस्से के अंदर। अगर मैं लेटर के बारे में बात करूँ तो लेटर था you are Sunil Sunita, resident of Gandhi Road, Dwarka, New Delhi one one zero zero Eight three. Write a letter to the manager G D restaurant complaining about the poor service and quality of food. ठीक है, आप सुनील सुनीता हो, गांधी रोड द्वारका न्यू दिल्ली के रहने वाले हो, ये पिन कोड भी दे रखा है। आपको मैनेजर को एक लेटर लिखना था जीडी रेस्टोरेंट के और कंप्लेन करनी थी about the poor quality and service of food. ठीक है, service and quality of food. तो आपका एड्रेस यहाँ पे ये फॉर्मल लेटर है, सीधी सी बात है। तो सबसे पहले आपका क्या आएगा, आपका एड्रेस आएगा। तो यहाँ पे आपका एड्रेस दे रखा है गांधी रोड द्वारका न्यू दिल्ली 110083। आपके एग्जाम में भी ऐसा आएगा, आपको यहाँ पे कुछ भी ऊपर से ऐड नहीं करनी इन्फॉर्मेशन की ए वन जीरो थ्री ऐसा कुछ नहीं लिखना। ठीक है, यूएफएम के चलते आपका, आपको डिस्क्वालीफाई किया जा सकता है, तो कोई भी एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन आपको नहीं लिखनी, जो यहाँ पे दे रखा है एज इट इज वही इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पे लिखनी है। जिस दिन आपका एग्जाम हो रहा है उस दिन की डेट डालनी है, आप इस फॉर्मेट में लिख सकते हो 29 दिसंबर 2019। आपका एग्जाम होगा 22 नवंबर, तो 22 नवंबर 2020 आप वहाँ पे लिख सकते हो। एग्जाम में जो आज की डेट है वो लिखनी है। उसके बाद इन्होंने लिखा है टू द मैनेजर को लिखना था, ठीक है, तो ये जो भेज रहा है सेंडर एड्रेस आता है यहाँ पे, और यहाँ पे फिर आता है रिसीवर एड्रेस डेट के बाद। तो the manager G D restaurant new Delhi 110083। अब देखो यहाँ पे आप सिर्फ लिखा था to the manager G D restaurant, यहाँ पे उनका एड्रेस नहीं दे रखा था। तो आप एड्रेस क्या करोगे, अपने आप से बना के नहीं लिखना कोई भी, दिल्ली वगैरह जो आपको एड्रेस में इस क्वेश्चन में आपका अपना एड्रेस दे रखा था ना, तो यही चीज आप अगर रिसीवर एड्रेस में लिख रहे हो तो मेरे ख्याल से कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। लेकिन आप कुछ ऐसा मत लिख देना कि आपने पिन कोड अपने हिसाब से अलग डाल दिया, आपने लिख दिया न्यू दिल्ली 1100 या एक्स एक्स लिख दिया या फिर 93 लिख दिया। ये सब चीज़ें अवॉइड करना, चेंजेस कुछ नहीं लाना, जो एड्रेस आपको क्वेश्चन में दे रखा वही यूज करना है, वरना आप खाली द मैनेजर जीडी रेस्टोरेंट भी लिखते हैं, यहाँ पे एड्रेस नहीं लिखते तब भी चल जाता। ठीक है, कोई एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन खुद से ऐड नहीं करनी। ठीक, तो इन्होंने कोई एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन खुद से ऐड नहीं करी, तो इसलिए इनकी कॉपी में यूएफएम लिखा हुआ भी नहीं था। सर आगे इन्होंने टॉपिक लिखा है about poor service and quality of food. ठीक है, जो पुअर सर्विस है और क्वालिटी है फूड की, उसकी वजह से मैं ये पत्र लिख रहा हूँ। I would like to draw your attention by writing this letter. पहला सेंटेंस इन्होंने ये लिखा कि मैं तुम्हारी अटेंशन खींचना चाहता हूँ इस मुद्दे की तरफ इस लेटर को लिख के। तो जब भी हम लिखते हैं I would like to draw your attention, फिर हम लिखते हैं टूवर्ड्स, किस तरफ। तो यहाँ पे जो हमारा टॉपिक था about the poor service and quality of food, ये आना चाहिए था, ना कि बाय राइटिंग दिस लेटर, इसकी जरूरत नहीं थी। तो यहाँ पे ये बेटर रहता कि टूवर्ड्स के बाद हम दोबारा सब्जेक्ट डाल देते कि मैं इस मुद्दे की तरफ तुम्हारा ध्यान आकर्षित करना चाहता हूँ। I have visited your restaurant last Sunday, मैं लास्ट संडे तुम्हारे रेस्टोरेंट को विजिट किया। अब यहाँ पे देखो लास्ट संडे की बात कर रहे हैं तो हैव नहीं आएगा, मैंने लास्ट संडे को तुम्हारे रेस्टोरेंट पे विजिट किया था, राइट। तो यहाँ पे I visited your restaurant last Sunday आएगा। तो यहाँ पे फिर अगेन ग्रामेटिकल एरर आ गया, to have dinner with my family, अपनी फैमिली के साथ डिनर करने के लिए। It took us 10 minutes to get to the waiter to place our order. ठीक है, हमने इतनी बड़ी लाइन लिखी, हम इसमें It took us 10 minutes to get our order placed भी यूज कर सकते थे, तब भी काम चल जाता, लेकिन ये वाली लाइन लिखे चलो कोई बात नहीं, ठीक है। After that we have to wait 25 minutes for our food, ठीक है, 25 मिनट तक हमें वेट करना पड़ा अपने फूड के आने के लिए, ठीक है, till we get our food भी यूज कर सकते थे, बाकी ठीक है। आगे बढ़ते हैं। Also the quality of food was not up to the mark, plates were dirty in which food were served, ठीक है, इन विच फूड वाज सर्व्ड, जिसमें फूड सर्व किया गया वो प्लेट्स भी खराब थी। व्हेन वी कंप्लेंट, अब ये कंप्लेंट लिखा है, कंप्लेंट क्या होता है, एक नाउन होता है। कंप्लेंट क्या होता है, नाउन होता है। यहाँ पे इनका कहने का मतलब है जब हमने कंप्लेंट करी, व्हेन वी कंप्लेंट आएगा, अगेन ग्रामेटिकल एरर है, when we complained about it waiter did not pay any heed to it, waiter ने इस चीज पे ध्यान नहीं दिया। आई वुड लाइक, अब इन ये कहते हैं I would like to look into this matter so that other customers don't have to face the same issue that we have faced, ठीक है, ये कहते हैं कि मैं इस मैटर में देखना चाहता हूं, I would like to look into this matter, ठीक है। एक्चुअली में इनका कहने का मतलब था I would like you, I would like you to look into this matter, तो यहाँ पे यू मिसिंग है तो यू आना चाहिए था, सेंटेंस का मीनिंग ही पूरा चेंज हो गया। I would like you to look into this matter so that other customers don't have to face this same issue that we have faced. अब इशू के बाद इन्होंने फुल स्टॉप लगा दिया, ये इसकी जरूरत नहीं थी, डेट वी हैव फेस्ड, वरना सेम इशू अगर लिख ही दिया तो डेट वी हैव फेस्ड की जरूरत नहीं है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, इसके बाद फुल स्टॉप लगा के ऑल्सो से यहाँ से स्टार्ट कर सकते थे, कैपिटल ए लेके, also it is not good for your restaurant reputation. अब यहाँ पे रेस्टोरेंट रेपुटेशन नहीं आएगा, रेस्टोरेंट्स रेपुटेशन भी नहीं आएगा, it is not good for the reputation of your restaurant, this is the right sentence, right, क्योंकि ये दोनों की दोनों चीजें क्या है हमारे पास, रेस्टोरेंट और रेपुटेशन दोनों की दोनों हमारे पास लिविंग ऑब्जेक्ट नहीं है, तो रेपुटेशन ऑफ योर रेस्टोरेंट आएगा, ठीक है। It is not good for the reputation of your restaurant, that will be a correct sentence, तो इसमें भी एरर है। I hope you will take immediate action या appropriate actions to make things better, thanking you, your sincerely Sunil, right. तो ग्राम लेटर के अंदर भी काफ़ी मिस्टेक्स हैं, ये सिली मिस्टेक्स है, मतलब अगर आप एक दो बार लिख के प्रैक्टिस करोगे ना तो इस मिस्टेक्स को अवॉइड कर सकते हो। बाकी आप किसी से इवेल्युएट कराओगे तो वो ये चीज़ें बता देगा। अब मैं ये नहीं कह रहा इन्होंने जो एसे लेटर लिखा है इन्होंने बहुत ज़्यादा नॉलेज यूज करी है, इनके बहुत ज़्यादा प्रीवियस नॉलेज की जरूरत थी इन्होंने जो लिखा है, ये एक रैंडम चीज़ है, मतलब हम भी ऐसा लिख सकते हैं। ये चीज़ें जो थॉट्स इन्होंने डिलीवर करें हैं इस एसे और लेटर के अंदर, ये आपके पास है ऑलरेडी, ठीक है। आपके एग्जाम में आज आपने कोई तैयारी नहीं करी टीयर 3 की, तब भी आप ऐसा लिख सकते हो। लेकिन अब यहाँ पे इनके 44 मार्क्स हैं, आप यहाँ पे 44 से जंप करके पहुंच सकते हो 60 मार्क्स पे अगर आपने थोड़ी लिखने की प्रैक्टिस करी है, आपको पता है क्या क्या चीज़ें गलत जो इन्होंने लिखे हैं वो नहीं करनी, गलती जो इन्होंने करी है, ठीक है, जो ग्रामेटिकल मिस्टेक्स कर रहे हैं तो वो नहीं करनी है आपको। अगर वो नहीं करोगे तो आपका स्कोर थोड़ा बढ़ेगा, ठीक है, सेंटेंस फॉर्मेशन सही रहेगा तो थोड़ा मार्क्स बढ़ेगा। तो यही स्कोर आपका 44 से लेके सेम कंटेंट्स पे आप 44 से 60 पे पहुंच सकते हो अगर आप छोटी छोटी गलतियां ना करो, ठीक है। इस वीडियो को बनाने का मकसद यही था, तो थोड़ा मैंने ज़्यादा एरर्स बता दिए इस वीडियो में, हो सकता है और भी ज़्यादा एरर हो जो मुझसे स्किप हो गए हों, और ऐसा भी हो सकता है कि मैंने थोड़ी ज़्यादा खामियां निकाल दी तो, लेकिन मैं थोड़ा उसी मोड में था इस बार जब ये मैं लेटर को पढ़ रहा था कि मैं थोड़ी गलतियां बताऊं जिससे कि जो मार्क्स कम आ रहे हैं वो किस वजह से आ रहे हैं, ये चीज़ आपकी क्लियर हो पाए। तो I hope ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। बाकी टीयर 3 का ग्रुप भी है, आप उसे ज्वाइन कर लेना जिससे कि बाकी लोग आपको इस तरह से एनालिसिस करके बता पाएँ, ठीक है। मैं भी कोई बहुत अच्छा इवेल्युएटर नहीं हूँ, ना ही ऐसा है कि मैं टीयर 3 के लिए आपको पढ़ाता हूँ, नहीं, ठीक है। मैं बस आपको थोड़ी अपने इनपुट दे देता हूँ जिससे कि आपको हेल्प मिले और आप थोड़ा अच्छा स्कोर कर पाओ, ठीक है। अगर आप तैयारी कर रहे हो तो सही तरीके से तैयारी करो। बाकी आप unacademy से किसी भी एग्जाम की तैयारी करना चाहते हो, चाहे वो SSC हो, चाहे वो बैंकिंग के एग्जाम्स हो, रेलवे के एग्जाम्स हो, यूपीएससी, सीएससी, किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, आप RB10 code use कर सकते हो जिससे कि सभी प्लान्स पे आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाए। अगर आप cgl 2020 या chsl 2020 के एस्पिरेंट्स हो, अगले साल अपना पेपर दोगे तो एक नया बैच भी स्टार्ट हो रहा है, ठीक है। 18 नवंबर से ज्योमेट्री से बिल्कुल बेसिक से हम स्टार्ट करेंगे, क्वेश्चंस will be bilingual. आप उस बैच में एनरोल कर सकते हो, क्लास का टाइमिंग रहेगा 2 PM से लेकर 4 PM तक, ठीक है। तो कोड याद रखना है RB10, जिससे कि आपको सभी प्लान्स पे मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाए। बाकी जो chsl की हार्ड शिफ्ट थी उसके सोल्यूशन मैं ऑलरेडी प्रोवाइड कर चुका हूँ, उसका लिंक Telegram चैनल पे भी है और unacademy पे फ्री क्लासेस की फॉर्म में है, वो वीडियोज आप देख सकते हो, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी लिंक डाल दूंगा। बाकी और भी बहुत सारी फ्री क्लासेस हैं, अगर आप CPO 2020 की तैयारी कर रहे हो जिसका एग्जाम 23 से है, तो उसके लिए भी बहुत सारे previous year के क्वेश्चंस मैंने करा रखे हैं। CPO twenty twenty, CPO 2019 के चैप्टर वाइज भी एडवांस मैथ्स के सॉल्यूशंस करा रखे हैं। बाकी आप और भी टॉपिक्स देख सकते हो chsl के previous year के क्वेश्चन, जिससे आपको हेल्प मिल सकती है। बाकी PDF Telegram चैनल पे वहां से आप तैयार कर सकते हो। बाकी इंडिया के टॉप एजुकेटर्स आपको unacademy में पढ़ा रहे हैं, तो अपनी पूरी तैयारी आप unacademy से कर सकते हो, राइट। तो कोड याद रखना है आपको RB10, जिससे कि आपको मैक्सिमम डिस्काउंट सभी प्लान्स पे मिल जाए। सो that's it, यही था इस वीडियो में। आपसे यहीं लेता हूँ। Bye bye, take care and जय हिंद।